आज मुझे खाने का मन हुआ बड़ा पाव, लेकिन मैं दिल्ली और मुंबई तो जा नहीं सकती खाने के लिए बड़ा पाव, तो घर में बनाया और बिल्कुल सिंपल तरीके से जो कोई भी बना सकता है। तो नमस्ते दोस्तों, आज हम लेके आए हुए हैं बड़ा पाव की रेसिपी जो मतलब बिल्कुल सिंपल तरीका है और एकदम कम समय में बन के तैयार होता है। तो यहाँ पे हमने तीन कलछी बेसन लिया है, आप चाहे तो डेढ़ कप बेसन ले सकते हैं नाप के। उसमें डाला हल्दी, नमक और लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी से गरम मसाला और साथ में हम डालेंगे थोड़े से एक चुटकी हींग। हींग से मतलब स्वाद अच्छा आता है। अब हम इसमें थोड़े थोड़े पानी डाल के इसका अच्छा सा घोल बनाएंगे और ज़्यादा मोट गाढ़ा भी घोल नहीं बनाना और ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना, नहीं तो बड़े ख़राब होंगे। इसमें डाला हमने तीन या चार चम्मच सूजी। आप यहाँ पे चावल के आटा भी यूज कर सकते हैं। साथ में थोड़े थोड़े पानी डाल के अच्छा सा मतलब घोल बना लेंगे हम, बढ़िया वाला। और देखो ऐसा ही घोल बनाना है, क्योंकि इसे मोटा होगा ना तो बेसन बेसन जैसे दिखेगा और इसे पतला होगा ना तो एकदम पानी के जैसा दिखेगा, जैसे आलू आलू दिखेगा। तो आप ऐसा ही घोल बनाएं। इसे ढक के हमने रख दिया है और अब हम गैस जलाएंगे। गैस पे रखेंगे फ्राई पैन। फ्राई पैन में थोड़े से तेल डाल के गर्म होने देंगे। और आप एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करना। इसमें डाला छोटी चम्मच राई और उसी चम्मच से हम डालेंगे अजवाइन। यहाँ पे कड़ी पत्ता का भी यूज कर सकते हैं, आपको पसंद हो तो। इसमें हमने डाला एक चम्मच कुटा हुआ अदरक और लहसुन और इसमें हम डाल देंगे आलू, उबले हुए आलू डाल देंगे। आप मैश किए हुए भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे आलू डाल दिया। इसको हम फ्राई कर लेंगे और इसको मैश कर देंगे, जिससे कि मतलब लहसुन और अदरक के साथ अच्छा सा मतलब मिक्स हो जाए। और इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। यहाँ पे हम डालेंगे थोड़े से मसाला, जैसे हल्दी, नमक, गरम मसाला और थोड़े से धनिया पाउडर और हींग, जो भी आपको पसंद है मसाला डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम चलाते हुए अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पे आलू का मसाला बनके तैयार है और इसको हम सारे बर्तन में फैला देंगे, जिससे कि ठंडा हो जाए। और गर्म रहेगा ना तो हाथ भी जलेगा और चिपकेगा भी हाथ, तो इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम रखेंगे गैस पे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे तेल और यहाँ पे मैंने रिफाइंड तेल का यूज किया, आप कड़वा तेल का भी यूज कर सकते हैं, जैसे सरसों का तेल बोलते हैं। अब हम थोड़े से जो घोल बनाया था ना उसका थोड़े से हम छोटे-छोटे पकौड़ियाँ या मतलब बूंदी तल लेंगे। और इसका मतलब ना ये बड़े में यूज होगा और इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। आप ज़रूर एक बार ट्राई करें, मेरे, मेरे मतलब मेरे तरीके से बनाएं ज़रूर, बड़ा घर में सबको पसंद आएगा। और पता है मेरे हस्बैंड तो बोल रहे एक की जगह दो खाए और बोले कि बहुत ही टेस्टी, अब दुकान खोल लेते हैं। तो आप भी एक बार बनाएं और बहुत ही मतलब मस्त बनता है। और अब हम लेंगे एक छोटा मिक्सी जार, उसमें डालेंगे भुना हुआ मूंगफली के दाना, साथ में हमने डाला जो पकौड़े बना रखा था बेसन के वो डाल देंगे और थोड़े से नमक और दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, इसे कलर अच्छा आएगा। और इसको हम पीस लेते हैं बढ़िया सा। यहाँ पे हमने पाउडर बना लिया है मूंगफली का। अब हम इसमें इसे दूसरे कटोरी में निकाल लेते हैं और इसी जार में हम थोड़े से धनिया लेंगे, आठ दस लहसुन की कली, एक इंच अदरक के टुकड़े और आठ दस हरी मिर्च लेंगे, क्योंकि अभी मिर्ची तीखी नहीं आ रही है ना, तो आप अपने तीखे अनुसार बना सकते हैं। ये तो चटनी मतलब बाद में भी यूज हो सकती है। तो यहाँ पे हम छोटी चम्मच नमक लेंगे और एक एक और या आधा मतलब नींबू का रस लेंगे। यहाँ पे दही का भी यूज कर सकते हैं, पानी का यूज ना करें, नहीं तो चटनी पतला हो जाएगा। फिर बड़े में मतलब चटनी और बड़ा और उसके बाद से पाव अलग अलग दिखेगा। तो चटनी मतलब ऐसा ही बना है बढ़िया सा मतलब। तो इसको भी हम दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। और क्या जाना बाहर और क्या जाना मतलब दिल्ली और मुंबई बड़ा खाना, बड़ा पाव खाने। आप घर पे बनाओ और स्वस्थ रहो, मस्त रहो, खाते रहो, पीते रहो। यहाँ पे हमारा आलू का मसाला भी ठंडा हो चुका है। अब हम थोड़े से हाथ में तेल लगाएंगे और छोटे-छोटे आलू का बॉल बना लेंगे। आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, जितना बड़ा बड़ा बनाना हो, जितना बड़ा उतना ही बड़ा मतलब बॉल बनाएं। और इसको हम थोड़े-थोड़े मतलब तेल लगा के बनाना। मेरा मतलब सलाह है कि थोड़ा सा हाथ में तेल लगा के बनाएं, नहीं तो पता है चिपकने लगता है आलू। और यहाँ पे हमारे सारे आलू वाला मसाले का बॉल बन के तैयार है। यहाँ पे गर्मा गर्म तेल में थोड़ा सा हरी मिर्च तलेंगे। हरी मिर्च बड़े पाव के साथ बहुत ही अच्छा लगता है, तो आप एक बार ज़रूर बनाएं। और अब हम इसे डालेंगे बेसन के घोल में, बढ़िया से डुबा देंगे और इसमें से निकाल के गर्मा गर्म तेल में डालेंगे, जिससे कि मतलब ना तल के और बढ़िया वाला बड़ा निकले, जिसे मतलब पता है ना कि पाव के साथ मतलब बड़ा पाव बना के जल्दी जल्दी खा लो। और आप एक बार ज़रूर ट्राई करें मेरे तरीके से। और यहाँ पे हमारा लगभग बड़े तल चुके हैं, इसको हम निकाल लेते हैं अब। और ऐसे ही हम सारे बड़ों को तल लेंगे। और मेरा तो मतलब ना बड़ा पाव बनाने का कम और बड़ा खाने का मन ज़्यादा मतलब कर रहा था, लेकिन पता है ना घर पे मतलब सबके लिए बनाना होता है, तो आप भी बनाओ खाओ। यहाँ पे बड़ा तल चुका है, इसको हम दो या पाँच मिनट रख देंगे, हल्का ठंडा हो जाए तो दोबारा हम एक बार और तल लेंगे। इससे क्या होता है ना कि कच्चा रहता है तो वो अच्छे से पक जाता है और दूसरे मतलब करारे हो जाते हैं, जिससे मतलब ना टेस्ट और बढ़ जाता है, देखने में भी अच्छा लगता है और टेस्ट में भी एकदम गजब का लगता है। आप एक बार ज़रूर बनाएं और ज़रूर खिलाएं घर वालों को। यहाँ पे हमारे सारे बड़े तल चुके हैं। अब हम पाव लेंगे, जिसे मतलब ये दुकान पे आराम से मिल जाता है दस बीस रुपया का। और इसको हम तोड़ लेंगे, अलग-अलग कर लेंगे। अब हम एक एक पाव लेंगे और इसको बीच में से और फाड़ देंगे। आप हाथ से भी फाड़ सकते हैं। यहाँ पे हमने चक्कू से काट दिया है और ऐसे हम सारे पाव को काट लेंगे। अब हम इसमें दोनों तरफ हरी चटनी लगाएंगे पाव में। और एकदम सिंपल तरीका लग रहा है ना, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। और सारे चम्मच से मतलब चटनी लगा देंगे। अब इसमें थोड़े से मूंगफली का पाउडर डालेंगे और एक मतलब बड़ा लेंगे आलू, आलू वाला बड़ा लेंगे, उसको हाथ से दबा देंगे थोड़ा सा और पाव के बीच में रख देंगे और साथ में हम उसमें मिर्ची लगा देंगे। ऐसे हम दूसरे में, दूसरे पाव में भी चटनी लगाएंगे दोनों साइड। और हरी चटनी लगा दिया हमने। इसमें हम डालेंगे थोड़े से मूंगफली का पाउडर। बीच में हम बड़ा को हाथ से दबा के उंगलियों से और रख देंगे। साथ में लगाया मिर्ची। और यहाँ पे हमारा बड़ा पाव बन के तैयार है। तो खाओ पियो मज़े करो। मैं तो चली खाने। और हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और प्लीज़ सपोर्ट करें। और ऐसे ही हम आप लोगों के लिए नए नए रेसिपी लेके आते रहेंगे। मिलते हैं नई वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।